उत्तर प्रदेश की राजनीति में महत्वपूर्ण स्थान रखने वाली बहुजन समाज पार्टी प्रमुख मायावती मणिपुर हिंसा को लेकर दिए बयान पर घिरती नजर आ रही है। दरअसल बसपा प्रमुख ने विपक्षी दलों पर मणिपुर के मुद्दे पर राजनीति न करने की सलाह दी है। उन्होंने लिखा, इस घटना को लेकर अब जो राजनीति की जा रही है वह भी अनुचित एवं चिंतनीय। संसद में इस पर जरूर सार्थक चर्चा होनी चाहिए, जबकि इस घटना का मा सुप्रीम कोर्ट ने भी खुद संज्ञान लिया है, जिसे दबाया नहीं जा सकता है। अर्थात मणिपुर की दुर्भाग्यपूर्ण घटना पर सभी को गंभीर होना जरूरी। बसपा प्रमुख के बयान को लेकर samajwadi party ने बसपा को लेकर सवाल उठाया है। मायावती के इस बयान पर अब सपा नेता Ram Gopal yadav ने तीखा हमला किया है। उन्होंने कहा कि बसपा सुप्रीमो को अब भाजपा में शामिल हो जाना चाहिए, वो ये सब भाजपा की मदद के लिए ही कर रही हैं। सपा नेता Ram Gopal yadav ने मायावती के ट्वीट पर कहा कि बहन जी को अब BJP में शामिल हो जाना चाहिए, वो BJP की मदद के लिए ऐसा कर रही हैं। उन्होंने कहा कि क्या ये ऐसा मामला है जिस पर राजनीतिक लोग अपना मुंह बंद करके बैठ जाएं? क्या ऐसा हो सकता है जहां एक तरफ पूरा मणिपुर अशांत हो, पूरे नॉर्थ ईस्ट पर इसका असर पड़ सकता है, उसमें ऐसी घटनाओं पर विपक्ष कैसे मौन रह सकता है। सपा नेता कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में हस्तक्षेप नहीं किया होता तो अब तक कोई कार्रवाई भी नहीं होती। सपा नेता ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने अगर इस मामले में हस्तक्षेप करके ये नहीं कहा होता कि सरकार इस पर कार्रवाई करे नहीं तो हम कार्रवाई करेंगे, तो अब तक ये कार्रवाई भी नहीं की जाती है। केंद्र सरकार को मणिपुर विधानसभा को भंग कर देना चाहिए और वहां पर छह महीने के लिए राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए। उन्होंने कहा कि इसके बाद दोनों पक्षों से सीधी वार्ता की जाए तो ही कुछ हो सकता है। उन्होंने कहा कि नॉर्थ ईस्ट बहुत संवेदनशील इलाका है, बहुत मुश्किल से मिजोरम, नागालैंड और असम शांत हो पाया है। अब अगर मणिपुर अशांत हो गया तो इसका आसपास के दूसरे राज्यों पर भी असर पड़ सकता है। पास में ही बर्मा देश की सीमा भी मिली है और वहां कैसी सरकार है ये सबको पता है। आपको बता दें कि मायावती ने मणिपुर की घटना पर आज ट्वीट करते हुए इसे दिल दहला देने वाली घटना बताया था। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि इस घटना को लेकर अब जो राजनीति की जा रही है वह भी अनुचित एवं चिंतनीय। संसद में इस पर जरूर सार्थक चर्चा होनी चाहिए, जबकि इस घटना का माननीय सुप्रीम कोर्ट ने भी खुद संज्ञान लिया है, जिसे दबाया नहीं जा सकता है। अर्थात मणिपुर की दुर्भाग्यपूर्ण घटना पर सभी को गंभीर होना जरूरी।